नमस्कार, shilpa gupta ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बिना बूंदी बनाए फटाफट soft laddu बिल्कुल मार्केट के जैसा बनाएंगे, वो भी बिना कुछ खास मेहनत के। तो चलिए बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए एक बाउल में हम दो कटोरा बेसन ले लेंगे। आपको जितना बनाना है उस हिसाब से बेसन ले लीजिए। इसे पानी डाल करके अच्छे से फेंट लेंगे। जिस तरह कढ़ी बड़ी के लिए हम बेसन फेंटते हैं, ठीक उसी तरह पहले बेसन को हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो अभी थोड़ा सा पानी इसमें और डालेंगे और इसे अच्छे से फेंट करके तैयार कर लेंगे। उसके बाद जब फेंटा हुआ हो जाएगा तब हम इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा बेटर को हम पतला करेंगे। तब तक हम रिफाइन गर्म होने के लिए रख चुके हैं। तो इस तरह का बेटर हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। तो बस इसे अच्छे से मिला लेने के बाद हम रिफाइन में देखिए हाई फ्लेम पर ही हमें करना है। इस तरह से हम कलछुल से चारों तरफ कर देंगे। तो हाई फ्लेम पर ही इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। बेसन जितना अच्छे से फेंटा हुआ रहेगा उतना ही हल्का हमारा लड्डू लगेगा। अगर बेसन आप अच्छे से नहीं फेंटिएगा तो फिर लड्डू आपका टाइट टाइट सा खाने में लगेगा। तो इसलिए बेसन को बहुत अच्छे से फेंट लेना है। तो ये देखिए हाई फ्लेम पर ही हम पकौड़े की तरह ही इसे छान करके निकाल लेंगे। तो अच्छे से रिफाइन निकल जाना चाहिए। तो इसे हम निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस इसी तरह हम और भी बना करके तैयार कर लेंगे जितना है। तो देखिए कितना आसान है बनाना, कोई बूंदी झाड़ने का टेंशन नहीं है कि हमें पतला वाला हम कैसे बना पाएंगे। बहुत के घर में पतला वाला नहीं रहता है, तो आप इस तरीके से आराम से बना सकते हैं। तो इसे भी हम निकाल लेंगे। तो इसी तरह हम सारा बना लेंगे। उसके बाद जब हल्का ठंडा हो जाए तो हम तोड़ तोड़ के मिक्सी जार में डाल देंगे। उसके बाद दो तीन बार चलाएंगे, आराम से ये दरदरा हो जाएगा। तो बस हमें छोटा छोटा टुकड़ा थोड़ा कर लेना है और इसे डाल देना है। तो इस तरह से बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए इसी तरीके से हम सारा करके तैयार कर लेंगे। तो सारा हम तैयार कर लिए हैं।
तो बेसन हमारा 400 ग्राम के आसपास था। तो अब हम इसमें डेढ़ कटोरा चीनी देंगे और एक कटोरा पानी हम डालेंगे, जिस कटोरा से चीनी डालें। उसके बाद इसे हाई फ्लेम पर ही हमें चाशनी बना लेना है। चाशनी हमें कोई भी तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, क्योंकि हमें soft laddu बनाना है। अगर तार हो जाएगा तो फिर लड्डू टाइट हो जाएगा। तो इसमें हम थोड़ा सा ऑरेंज कलर डालेंगे, फूड फूड कलर। अगर आपको पीला लड्डू बनाना है तो पीला कलर डालिए, हमें ऑरेंज बनाना है तो इसलिए हम ऑरेंज कलर डालेंगे। तो बस इसे हाई फ्लेम पर बॉयल होने देंगे। एक बार हम चेक कर लेंगे, बस चिप चिप होना चाहिए। तो ये हमारा हो चुका है। तो इसमें अब हम सारा डाल देंगे जो पीस के हम रखे हैं। तो अभी आपको लग रहा होगा कि चाशनी बहुत ज़्यादा है, पर कोई बात नहीं, आप तीन चार घंटे बाद ये आराम से एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसे हम मिला लेंगे। तो अभी आपको गीला लग रहा है, पर ये गीला नहीं रहेगा, थोड़ा ड्राई हो जाएगा। तो थोड़ा हम बीज डाल देंगे खीरा वाला। उसके बाद इसे अच्छे से मिला करके हम तीन चार घंटे के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे तो चीनी इससे कम भी डाल सकते हैं, आपके मतलब मीठा के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आपको मीठा ज़्यादा नहीं चाहिए तो कम चीनी का चाशनी ही बनाइए। तो आराम से आपका एक घंटा में भी लड्डू बना सकते हैं। तो ये देखिए तीन चार घंटे बाद हमारा ड्राई हो गया। तो इसे हम लड्डू बना लेंगे। तो देखिए लग रहा है ना बिल्कुल बूंदी वाली लड्डू जो महीन दाना वाला होता है। तो इसी तरह हम और भी लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। तो एक बार हम तोड़ के दिखा रहे हैं। तो ये देखिए, वाह कितना आसान है बनाना, बिना कोई ख़ास मेहनत के आप फटाफट इस लड्डू को किसी पूजा में या ऐसे भी अगर आपको मन हो मीठा खाने का तो आराम से आप बना सकते हैं। तो इसी तरह हम सारा लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे।
तो ये हमारा सारा लड्डू बन कर के तैयार है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.